हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। आपके सामने है विश्व का मानचित्र जिसमें कि सात महाद्वीप दिखाए जा रहे हैं। सातों महाद्वीप इस प्रकार से हैं: एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका तथा ऑस्ट्रेलिया। जैसा कि पता है आपको कि सबसे बड़ा और एशिया है और सबसे छोटा क्षेत्रफल के आधार पर ऑस्ट्रेलिया है। अगर इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें तो आपको बहुत कुछ इंपॉर्टेंट मिलने वाला है, क्योंकि हम कुछ नई और स्पेशल जानकारी आपके लिए इस वीडियो में लेके आए हैं जो कि परीक्षा में अवश्य पूछी जा सकती है। बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आमेजन नदी। क्वेश्चन अगर आए कि आमेजन नदी किस महासागर में गिरती है, यानी आमेजन नदी का मुहाना किस महासागर में है, तो आपको पता है कि आमेजन नदी दक्षिणी महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में है। तो ये पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है और अटलांटिक महासागर में जा गिरती है। क्वेश्चन आ सकता है कि अमेजन नदी किस दिशा से किस दिशा की ओर बहती है, तो पश्चिम से पूर्व दिशा में अमेजन नदी बहती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नील नदी किस दिशा में बहती है, तो नील नदी दक्षिण से उत्तर दिशा में बहती है। बहुत कम ही विश्व में ऐसी नदियां हैं जो दक्षिण से उत्तर दिशा में बहती हैं। दक्षिण से उत्तर दिशा में बहती है नील नदी, और ये कहाँ गिरती है? यह जा गिरती है भूमध्य सागर में। भूमध्य सागर को चारों तरफ से किसने घेर रखा है? तो भूमध्य सागर को चारों तरफ से उत्तर में इसके यूरोप है, दक्षिण में इसके अफ्रीका है और पूर्व में इसके एशिया है। अगला क्वेश्चन जो बनता है वो ये है कि मिसिसिपी और मिसौरी किस महासागर में जा गिरती हैं? तो इसका आंसर होगा मिसिसिपी और मिसौरी नदियां वो जाकर के गिरती हैं अटलांटिक महासागर में। एक और क्वेश्चन इससे बनता है कि मिसिसिपी और मिसौरी जो नदियां हैं वो किस प्रकार का डेल्टा बनाती हैं? तो पंजे के आकार का, पंछी के पंजे के आकार का डेल्टा ये बनाती हैं। अगला क्वेश्चन जो आता है कि लिम्पोपो नदी जो कि मकर रेखा को दो बार काटती है, किस महासागर में गिरती है जाकर के? तो इसका आंसर होगा हिंद महासागर में लिम्पोपो नदी जाके गिरती है। देखिए लिम्पोपो नदी ये मक, भूमध्य मकर रेखा को दो बार काटती है और यह जाकर के गिरती है हिंद महासागर में। अगला क्वेश्चन जो बनता है वो इस प्रकार से है, कौन सी ऐसी पर्वत श्रृंखला है जो भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों को काटती है? कौन सी ऐसी पर्वत श्रृंखला है जो भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों काटती है? ये प्रश्न है। तो इसका आंसर होगा एंडीज पर्वतमाला, जो कि दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में है। और देखिए उत्तर में यहाँ से चल करके पहले तो भूमध्य रेखा को काटी है, उसके बाद फिर ये नीचे मकर रेखा को काटती है। तो इसका आंसर होगा इंडीज पर्वतमाला। अगला क्वेश्चन बन सकता है कि सहारा मरुस्थल से होकर के कौन सी रेखा गुजरती है? तो आंसर होगा सहारा मरुस्थल से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। वही कर्क रेखा भारत के मध्य से होकर के गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, दो ऐसे महासागरों के नाम बताइए, सॉरी दो ऐसे सागरों के नाम बताइए जो एशिया और यूरोप के मध्य सीमा बनाते हों। तो आंसर है कैस्पियन सागर और काला सागर, ब्लैक सी। कैस्पियन सागर और ब्लैक सी। अगला क्वेश्चन है, दो ऐसे पर्वत श्रृंखलाओं के नाम बताइए जो एशिया और महा, एशिया महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप के बीच में सीमा बनाते हैं। तो इसका आंसर होगा यूराल पर्वत और काकेसस माउंटेन्स। अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका महाद्वीप की कौन सी ऐसी प्रमुख नदी है जो उत्तर से दक्षिण दिशा में प्रवाहित होती है? तो आंसर होगा नाइजर river. Niger river नील की प्रवाहित होने की विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है, यानी उत्तर से दक्षिण दिशा में। जहीं नील नदी दक्षिण से उत्तर दिशा में प्रवाहित होती है। एक क्वेश्चन हो सकता है, कौन निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणियां मकर रेखा के दक्षिण में पड़ती हैं? Himalaya, Rocky, Alps, Drakensberg, Great Dividing Range. तो आंसर होगा ड्रेकन्सबर्ग और ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। ड्रेकन्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया में है। ये पर्वतमाला है।